Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम आपके लिए टॉप 20 का पार्ट नंबर 34 डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपके लिए 22 क्वेश्चन लेके आए हैं। जो 20 क्वेश्चन है वो वाटर सप्लाई से लिए गए हैं और बाकी जो दो क्वेश्चन है वो एडवांस के हम लेके आए हैं, जो कि फ्लूइड मैकेनिक्स से आपको देखने को मिलेंगे या तो हाइड्रोलिक्स से देखने को मिलेंगे। तो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्लोराइड कंटेंट जो होता है पब्लिक वाटर सप्लाई के लिए शुड नॉट एक्सीड, किस वैल्यू से एक्सीड नहीं होना चाहिए एक क्लोराइड होता है। क्लोराइड कंटेंट जो होता है, जो कि आप पब्लिक को पानी सप्लाई करते हैं, गवर्नमेंट जो होती है पब्लिक को सप्लाई करती है, तो उसमें देखते हैं कि भाई क्लोराइड का जो कंटेंट है वो कितना है, कितना एक लीटर में कितना मिलीग्राम क्लोराइड का कंटेंट है। तो एक तो क्लोराइड होता है, एक फ्लोराइड होता है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, थोड़े बहुत कंफ्यूजिंग है, सिर्फ सी और एफ का फ़र्क है, बाकी थोड़ा बहुत यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो दोनों के बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। अगर हम क्लोराइड की बात करें जो हमसे पूछा गया, तो ये होता है ढाई सौ एम जी पर लीटर ग्राम, एक लीटर में ढाई सौ मिलीग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हम फ्लोराइड की बात करें तो फ्लोराइड जो होता है एक लीटर में डेढ़ एम जी होता है। फ्लोराइड जो होता है 1.5 मिलीग्राम पर लीटर, एक लीटर में डेढ़ मिलीग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वैसे ही कुछ और भी पॉइंट्स है वो भी आपको पता होने ज़रूरी है। जैसे अगर हम सल्फेट की बात करें, जो सल्फेट होता है उसका भी कुछ ना कुछ कंटेंट होता होगा, तो सल्फेट जो होता है वो 500 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये पॉइंट आप याद रखिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे। तो ऐसे ही क्वेश्चन के लिए आप हमारे अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो देखिए नेक्स्ट वन हमारे पास क्वेश्चन पूछ रहा, पूछ रहा है कि एज पर हमारे IS code, ये वाला IS code दिया गया है, मिनिमम डोमेस्टिक वाटर कंजप्शन जो होती है ड्रिंकिंग यूजेज के लिए इन आवर पर डेली कैपिटा के हिसाब से कितनी होती है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वैसे तो आपको पता है कि भाई पूरे दिन के लिए डोमेस्टिक सप्लाई जो होती है 135 लीटर की होती है, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें और भी होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि भाई पीने के लिए एक हेड जो होता है डेली के हिसाब से कितना पानी दिया जाता है, और नहाने के लिए कितना दिया जाता है, कपड़े धोने के लिए, सफाई करने के लिए, फ्लशिंग के लिए, बर्तन साफ़ करने के लिए, भोजन बनाने के लिए, तो ये सारा कुछ मिलाकर 135 लीटर हो जाता है। तो यहाँ से 135 से ही क्वेश्चन पूछा गया कि भाई ड्रिंकिंग जो पीने वाला पानी होता है उसके लिए कितना होता है, प्रति लीटर कितनी मांग होती है पर हेड। तो पीने की पानी की अगर हम बात करें तो 5 लीटर होता है, और बर्तन जो बर्तन साफ करने के लिए होता है उसके लिए भी 5 लीटर ही होता है, बर्तन या फिर भोजन बनाने के लिए भी 5 ही लीटर होता है। तो ये दोनों आप कंफ्यूज मत होइएगा। अगर हम यहाँ पे सफाई करने की बात करें, क्योंकि सफाई से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सफाई की बात करें तो 10 लीटर जो होता है सफाई के लिए होता है। कपड़े धोने की बात करें तो 20 लीटर होता है। नहाने की बात करें तो 25 लीटर होता है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, एक्सेप्टेबल नॉइज़ लिमिट जो होती है फॉर रूरल एरिया के लिए, जो रूरल एरिया होते हैं तो उसके लिए एक्सेप्टेबल नॉइज़ लेवल जो होता है एज़ पर हमारे इस I S code के अकॉर्डिंग कितना होता है। इस I S code को आप याद रखिए क्योंकि I S code से आजकल क्वेश्चन जो है पूछे जा रहे हैं कि भाई कौन सा I S code किससे रिलेट करता है। देखिए हमसे यहाँ पे ग्रामीण के बारे में पूछा गया तो ग्रामीण के लिए 25 से 30 डेसिबल होता है, लेकिन आपसे जो शहरी क्षेत्र होता है उसके लिए पूछा जाए तो 35 से शुरू होता है और 45 तक होती है, 35 से 45 होता है, लेकिन जो गांव होते हैं उसके लिए 25 से 35 होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है भाई। ग्रामीण के लिए आपको पता हो, हो गया, शहर का भी पता होना जरूरी है। तो ऐसे सिंक करके आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छा लगेगा और आप नहीं भूलेंगे। और ऐसे ही कुछ चीज़ें और भी होती हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि कोई औद्योगिक क्षेत्र होता है, जो इंडस्ट्री वगैरह होती है, उसके लिए भी कुछ ना कुछ नॉइज़ लेवल होता है, तो वो 50 से 60 होता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, 50 से 60, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, total requirement of water is arrive by using the following code. Total requirement जो होती है पानी की arrived by using the formula following code, कौन से I S code से? देखिए कितना इंपॉर्टेंट I S code है ये। तो वो आता है हमारे nine sorry I S code option number B में 1172 1963। इस I S code में आपको जो पानी की रिक्वायरमेंट होती है 135 लीटर जो पानी लगता है उसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी कि भाई 135 लगता है तो किसके लिए कितना लगता है, किस जगह कितना यूज होता है, ये सारा कुछ आपको इस I S code में जानकारी मिल जाएगी। अब पूछा गया कि भाई उसी I S code के अकॉर्डिंग देखिए वाटर रिक्वायरमेंट जो होती है head per day for average domestic purpose के लिए अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू अप्रोक्सीमेट। तो देखिए मैंने आपको बताया था इस I S code के अकॉर्डिंग 135 लीटर पानी लगता है, तो किसके लिए कितना लगता है ये आपको पता होना ज़रूरी है। पीने के लिए मैंने आपको क्वेश्चन पूछा था 5 लीटर लगता है। भोजन बनाना है भाई, खाना बनाना है उसके लिए भी 5 लीटर लगता है, पीने के लिए और खाने के लिए 5-5 लीटर लगता है। उसके बाद भाई आपको बर्तन धोने होते हैं तो बर्तन धोने के लिए भी लगता है, तो बर्तन के लिए 10 लगता है, 10 लीटर लगता है बर्तन धोने, तो उस पर सफाई करनी है तो सफाई करने के लिए भी 10 ही लीटर लगता है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है भाई एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
अगला देखिए, water treatment plant are generally design for a period of water treatment. ये देखिए, ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट होते हैं, जैसे कि कोई और प्लांट हो, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई कितने सालों के लिए आप डिज़ाइन करते हैं, तो ये आपको पता होना ज़रूरी है। तो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की अगर हम बात करें तो ये 25 सालों के लिए डिज़ाइन किया जाता है। वैसे किया तो 15 वर्षों के लिए, 15 सालों के लिए, लेकिन अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हम चलते हैं तो नियर बाय ऑप्शन हमारा यही है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक पंप या फिर मोटर होती है, उस विद्युत इलेक्ट्रिक मोटर होती है, उसको डिज़ाइन करते हैं 15 सालों के लिए। 15 सालों के लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है भाई। एक रिजर्वॉयर होता है तो उसको 50 सालों के लिए करते हैं हम। रिजर्वॉयर जो होता है, बांध वगैरह जो होता है, तो वो 50 सालों के लिए होता है, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सभी को पता है कि भाई रिजर्वॉयर है इतना बड़ा है तो हम 2-3 साल के लिए या 15 साल के लिए तो डिज़ाइन करेंगे उसको, तो हम अच्छा डिज़ाइन करेंगे तभी उसकी स्ट्रेंथ होगी। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन बोल रहा है कि एज पर हमारे इस I S code के अकॉर्डिंग डोमेस्टिक डिमांड जो होती है लीटर में of the water per day under normal condition for a family of 4 member will be. 4 member है तो इस I S code के अकॉर्डिंग 135 लीटर पानी लगता है पर हेड पर डे। तो बोल रहा है कि एक फैमिली है वो वहाँ पर 4 ही मेंबर है तो कितना पानी लगेगा, तो एक व्यक्ति के लिए वो 135 लग रहा है तो मल्टीप्लाई बाय 4 तो कितना आ जाएगा, 540 लीटर पानी लगेगा उस फैमिली के लिए। ये एक न्यूमेरिकल था। ये क्वेश्चन जो है एच पी जे में पूछा गया था 2018 में और SSC Je में भी पूछा गया था। तो इस क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से देख लीजिए कि भाई क्या होगा। देखिए यहाँ पे कितने सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिल रहे हैं। ये अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखते हैं ना, तो अगर आपको आंसर पता है उस चीज़ के तो आप उस क्वेश्चन से ही एक दो क्वेश्चन और बना सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में ही एक दो क्वेश्चन दिए हुए होते हैं। देखिए आप देखिए यहाँ पर आइस कोड दिया गया है कि ये वाला आइस कोड जो है हमें पता है कि भाई डोमेस्टिक डिमांड के लिए रिलेट करता है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप आपने पढ़ा होगा तब आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस चीज़ का आप खास ध्यान रखिए। नेक्स्ट में देखिए prescribe for per capita water demand for small city and town के लिए, स्मॉल सिटी एंड टाउन के लिए कितना लगता है। तो जब भी आप पर कैपिटा वाटर डिमांड की बात करेगा, स्मॉल सिटी हो या फिर टाउन हो, जो भी हो, 135 लीटर ही लगता है। ये कंफ्यूज करने के लिए आपको थोड़ा बहुत आगे पीछे दे देगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जब यहाँ पे लॉसेस की बात करें, जो वाटर लॉसेस होता है उसका फिफ्टी परसेंट, फाइव परसेंट होता है, सॉरी फिफ्टी फाइव लीटर होता है, इतना लॉसेस होता है या फिर इतनी चोरी होती है। अगर हम फायर डिमांड की बात करें तो 15 लीटर होता है।
तो ये आंकड़े जो हैं थोड़े बहुत कई बुक्स में आगे पीछे भी हो सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट वैल्यू यही होती है, इसके थोड़ा बहुत आगे पीछे आपको देखने को मिल सकता है जो अलग तरह की बुक्स होती है, तो वहाँ से भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, उसके अकॉर्डिंग के अनुसार पानी की अधिकतम मौसमी खपत जो होती है वो कितनी होती है? तो 130वां होगा। ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए तो water prevention and control of pollution act enacted by Indian parliament in the year कब पारित किया गया था भारत सरकार के द्वारा? तो वो किया गया था 1974 में, 1974 में। ऑप्शन हमारा बी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन बोल रहा है for basic requirement of water supply drainage and sanitation as per I S code what is the domestic water demand in Indian city and town के लिए। इंडियन सिटी एंड टाउन के लिए कितनी होती है? कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 200 लीटर पर हेड पर इतनी डिमांड होती है। नेक्स्ट में देखिए when did the Indian government adopt the first national water policy. Bharat सरकार जो है उसने कब पहली नेशन, नेशनल वाटर पॉलिसी जो है, राष्ट्रीय वाटर पॉलिसी जो थी कब अडॉप्ट की थी? तो वो की थी 1987 में। अब भाई जो मोदी भक्त है वो 14 में मत कर देना, 1984 में की थी। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए per capita water demand is, per capita water demand is कि, उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम? तो पर कैपिटा डिमांड जो होती है वो हमारे I S code, इस I S code का आप याद रखिए, इस I S code से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो वो होती है annual average water amount of daily water required by one person. Annual सालाना average amount of daily water required by a person, वो पर कैपिटा वाटर की डिमांड होती है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको आप याद रखिए। 135 लीटर लगता है एक व्यक्ति के लिए पानी। अगला क्वेश्चन देखिए, prescribe water consumption for restaurant के लिए, रेस्टोरेंट के लिए कितना पानी लगता है? रेस्टोरेंट की अगर हम बात करें 70 लीटर पर सीट पर डे इतना पानी की डिमांड होती है रेस्टोरेंट के लिए। अगर हम सिनेमा हॉल या फिर, अ, हाँ सिनेमा हॉल की ही बात करें तो सिनेमा हॉल के लिए 15 लीटर लगता है पर सीट पर डे के हिसाब से 15 लीटर लगता है। अगर हम यहाँ पे हॉस्पिटल की बात करें तो हॉस्पिटल जो होता है यहाँ पर बेड का सिस्टम होता है। अगर ह-, किसी हॉस्पिटल में बेड जो है 340 से कम, सॉरी, अ, 100 से कम है, 100 या फिर 100 से ज़्यादा, 100 से कम है, तो उस केस में 340 लीटर, लीटर प्रति बेड पानी लगता है। अगर 100 से ज़्यादा बेड है तो उस केस में 450 लीटर प्रति बेड जो है पानी लगता है। तो ये हॉस्पिटल वाला भी फंडा आप याद रखिए, 100 से आगे या पीछे, ये सिर्फ आपको ये याद रखना है, बाकी लीटर में तो आप देख सकते हैं कि भाई इतना लगता है। उसके बाद नेक्स्ट वन क्वेश्चन बोल रहा है कि which is the latest Indian standard drinking water specification that is follow. Latest जो है भाई, जो पिछली थी उसको आप भूल जाइए, लेकिन वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब लेटेस्ट जो है Indian standard drinking water specification that is follow, कौन सी है वो, कौन सी है वो? तो वो है Indian standard option number A, ये वाली 2012 वाली है। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अब हमारे इसी I S code के अकॉर्डिंग देखिए, what is the permissible limit the absence of alternative sources for the total hardness of drinking water. अगर अल्टरनेटिव सोर्सेज जो है वो एब्सेंस है तो यहाँ पे सिंपली पूछ रहा है कि जो रिजेक्शन लिमिट होती है, रिजेक्ट करने की लिमिट होती है वो क्या होती है, किसकी पूछ रहा है, हार्डनेस ऑफ ड्रिंकिंग वाटर के लिए। तो रिजेक्शन की लिमिट जो होती है वो 600 एम जी पर लीटर होती है, ये आपको याद रखिए। उसके बाद अगला ऑप्शन देखिए, the acceptable minimum pH of drinking water as per Indian standard is. Acceptable minimum pH value जो होती है वो कितनी होती है इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग एक्सेप्टेबल। अगर हम पीएच वैल्यू की बात करें 6.5 से 8.5 होती है, कई जगह 6 से 8.5 भी देखने को मिलता है आपको। तो यहाँ पर मिनिमम पूछ रहा है तो हमारा 6.5 आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, तो मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट जो होती है chloride in potable water in absence of alternative sources. Chloride के बारे में हम पिछले वीडियो, अ, पिछले पहले ही क्वेश्चन में डिस्कस कर चुके हैं कि भाई क्लोराइड कंटेंट कितना होता है। अब हमसे यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई एब्सेंस ऑफ, यानी कि रिजेक्शन की लिमिट पूछ रहा है कि रिजेक्शन की लिमिट क्या होती है। तो रिजेक्शन के बारे में आपको पता होना जरूरी है कि भाई क्या लिमिट होती है रिजेक्शन की। एक्सेप्टेबल लिमिट की बात करें तो वो एक्सेप्टेबल लिमिट 250 होती है, लेकिन रिजेक्शन लिमिट ह-, 1000 होती है। तो ऑप्शन ओ ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। Maximum, maximum, minimum, maximum mean rejection की लिमिट, ये दोनों पॉइंट आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अकॉर्डिंग टू हमारे इस I S code के according what is the desirable limit for residual chlorine, chloride नहीं क्लोरीन पूछा गया। अब क्लोरीन इन मिलीग्राम पर लीटर कितना होता है, कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये देखिए।
क्या लिमिट होती है? तो वो 0.2 होती है। क्लोरीन जो होता है 0.1 से 0.2 होता है, तो 0.2 क्या पूछा गया हमसे? डिजायरेबल। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Pollutant standard index. Pollutant standard index जो होता है उसको पीएसआई से हम डिनोट करते हैं। कई बार आपको पीएसआई भी देखने को मिला है। वैल्यू इन बिटवीन 101 से एक सौ निन्यानवे तक वैल्यू है, तो बोल रहा है कि भाई किसको डिनोट करता है एयर क्वालिटी एस, तब एयर क्वालिटी क्या होगी? अगर हमारा पीएसआई की वैल्यू जो है 101 से लेकर 199 है तो एयर क्वालिटी क्या होगी? गुड, मॉडरेट, अनहेल्थी या फिर हैजर्ड, खतरनाक बहुत ज़्यादा, तो क्या होगी? देखिए यहाँ पर बहुत सारे केसेस आते हैं, आपको केसेस वो सारे ही पता होने ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है। अगर हम एयर क्वालिटी की बात करें, अच्छी जो होती है वो किसके लिए होती है, बुरी जो होती है किसके लिए होती है, सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगर पी एस आई की वैल्यू जो होती है जीरो से पचास तक होती है तो वो एयर क्वालिटी अच्छी होती है। मॉडरेट की अगर हम बात करें 51 से 100 होती है। अब अनहेल्थी के तीन केसेस आते हैं। एक होता है अनहेल्थी फॉर सेंसिटिव ग्रुप के लिए, सेंसिटिव ग्रुप होती है, एक होती है सिर्फ सिंपली अनहेल्थी, एक होता है वेरी अनहेल्थी। तो ये तीन ग्रुप आते हैं अनहेल्थी के, आपको इसके बारे में पता होना जरूरी है। तो 101 से लेकर अनहेल्थी की वैल्यू 300 तक जाती है, 101 से 300 तक आ जाती है, आपको ये सारी पता होनी चाहिए। अगर हम सेंसिटिव ग्रुप की बात करें तो उसके लिए 101 से लेकर 150 तक वैल्यू जाती है और 151 से लेकर 200 जो जाती है वो अनहेल्थी के लिए जाती है सिंपली, और बहुत ही ज़्यादा अनहेल्थी जो होती है उसके लिए 201 से 300 तक जाती है। तो ये तीन केसेस आते हैं अनहेल्थी के, तो ये तीन, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन में हमारा आंसर थर्ड हो जाएगा। अगर हम बहुत ही ज़्यादा खतरनाक की बात करें पीएसआई वैल्यू जो होती है तो उस केस में 301 से 500 होती है, तो एयर क्वालिटी बहुत ही खतरनाक होती है। तो ये चीज़ आपको पता होनी ज़रूरी है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो लिए गए हैं फ्लूइड मैकेनिक्स से। फ्लूइड मैकेनिक्स भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वैसे हम आपको करवा चुके हैं फ्लूइड मैकेनिक्स से जितने भी क्वेश्चन थे, तो जिसने वो वीडियो नहीं देखी वो जाकर देख सकता है। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the region within which the effect of viscosity is confined is known as, उसको अब क्या बोलते हैं, बाउंड्री लेयर। बाउंड्री लेयर हम उसको बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए और लास्ट ही क्वेश्चन है हमारे इस वीडियो का। A fluid whose viscosity does not change with the rate of deformation of shear strain is known as. एक ऐसा फ्लूइड जिसकी विस्कोसिटी जो होती है चेंज नहीं होती है रेट ऑफ डिफॉर्मेशन या फिर shear strain से, उसको हम बोलते हैं न्यूटोनियन फ्लूइड। न्यूटोनियन फ्लूइड हम उसको बोलते हैं। सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी जरूर करें कि भाई आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।